हर किसी का सपना होता है जीवन में ढेर सारी खुशियाँ हो, धन हो, दौलत हो, अपना घर हो, जैसा भी हो, पर अपना घर हो, एक वाहन हो। देखिए खुशियों का कोई लिमिट नहीं है, जितना मिलता है उससे ज़्यादा पाने की चाह होती है। अच्छी बात है, तभी तो मनुष्य प्रगति करेगा। लेकिन आज हम बात करेंगे माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने की। आप जितना कमाते हैं उसमें ही बरकत होने के एक छोटा सा प्रयोग के बारे में। कई बार होता है मेहनत से आप पैसा तो कमा लेते हैं, लेकिन पैसा टिकता ही नहीं। अब बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं कम मेहनत में ढेर सारा पैसा कमा लेते हैं। तो एक सुखी जीवन, अच्छा स्वास्थ्य हर किसी की तमन्ना है। तो आज हम आपके साथ यही साझा करेंगे कि कैसे चीज़ों को आप बेहतर कर पाएँ, क्योंकि कहा गया है ना कि जब तक कर्म नहीं कीजिएगा तब तक फल नहीं मिलेगा। तो आज हम आपको धार्मिक कार्य बताएंगे जो आपके जीवन में जो धन की परेशानी है उसको दूर करने के लिए बहुत ज़रूरी है करना। आप जॉब करते हैं, प्रमोशन नहीं मिल पा रहा, आप बिजनेस करते हैं, लगातार नुकसान हो रहा, पैसों की बचत नहीं हो पा रही, तब ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग करना है। लेकिन याद रखिए, जब तक आस्था ना हो तब तक बेकार करना, मन में विश्वास हो तभी करें। आज हम आपको दो प्रयोग बताएंगे, एक तो धन की बरकत के लिए, दूसरा आपकी मनचाही मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए। तो चलिए पहले जानते हैं धन की बरकत के लिए क्या करेंगे। सबसे पहले तो एक लौंग लेना है, बिल्कुल साबुत सुंदर सा देखकर ले लें। एक लाल रंग का कपड़ा ले लें, कपड़ा आपको छोटा लेना है, रुमाल से भी छोटा, ठीक है। अब इस लौंग को इस लाल कपड़े में रखकर माँ लक्ष्मी के सामने अर्पित करें। अब माँ लक्ष्मी को प्रणाम करके अपनी मन्नत मांगे और इस कपड़े को उठाइए, इसमें जो लौंग रखा है उसमें एक गांठ जोर से बांध दीजिए। अब इसको आप माँ लक्ष्मी का नाम लेकर अपने धन के स्थान पे तिजोरी में या गले में या अपने पर्स में रख लें। धन की समस्या दूर हो जाएगी और धीरे धीरे देखिएगा कि आपके जो जीवन में परेशानी चल रही थी वो समाप्त होंगे और धन आने लगेगा, बरकत होने लगेगा। बहुत सिंपल है, लेकिन इसका करने के बाद आपको इसके फल जरूर मिलेंगे। अब एक छोटा सा प्रयोग जो आपके मनचाही मनोकामना को पूर्ण करने में आपकी सहायता करेगा। एक पान का पत्ता ले लें। ये प्रयोग आप किसी भी दिन कर सकते हैं। दिल के अंदर जब इच्छा हो, जब लगे कि आत्मा पुकार रहा है, तब प्रयोग करें तो हंड्रेड परसेंट लाभ देता है। तो करेंगे क्या, देखिए एक पान का पत्ता लेना है, बिल्कुल सुंदर सा साबुत ले लीजिए, दो लौंग ले लीजिए, साबुत लौंग यानी टूटा फूटा हुआ ना हो, खूबसूरत सा देखकर। अब पान के पत्ते को उल्टा करें, यानी जो चिकना वाला हिस्सा है वो नीचे की ओर होगा और जो रूखा वाला हिस्सा है वो ऊपर की ओर होगा। फिर इसके ऊपर दो लौंग रखकर, यानी रूखे हिस्से पर आपको किसी बहते हुए पानी में प्रवाहित कर देना है दोनों हाथों से, और कामना कीजिए कि आपकी सभी तकलीफें इस पान के पत्ते और लौंग के साथ बह रही है।
और फिर पीछे मुड़कर मत देखिएगा, अपने घर वापस चले आएँ। अगर पास में कोई बहता हुआ नदी ना मिले तब ऐसे में पीपल के नीचे भी प्रयोग कर सकते हैं या पास के किसी मंदिर में, पर कोई टोका टोकी ना करे, इस बात का ध्यान रखें। धन्यवाद। जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हर हर महादेव।